अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप नाज़रीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो ये देखें जी माशाअल्लाह बारह रबी अव्वल के लिए सफाइयाँ शुरू हो गई। तो ये देखें मैंने एक जुगाड़ लाया है, ये देखें लगाया है। ये मेरी जो जाले उतारने वाली सोटी थी वो छोटी थी, तो मैंने इतनी सी इसके अंदर सोटी डाल के बांस की, तो इसको मैंने हाथ, मैंने कहा जब बार बार सीढ़ी से ज़्यादा तो अच्छा है कि ये जुगाड़ लगाया लगाया जाए। आज ही सफाइयाँ मैंने शुरू कर दी हैं, संडे था आज, तो आज बच्चे ट्यूशन वाले भी नहीं थे आए। तो ये देखें जी मैंने जाले सारे उतारने शुरू कर दिए हैं। मैंने सोचा क्यों ना आज सीढ़ी के ऊपर जाने से बार बार बेहतर है कि इस तरह कुछ जुगाड़ लगाया जाए। पहले जाले उतार देते हैं, उसके बाद फिर दूसरा काम शुरू करते हैं। तो इसके साथ बहुत अच्छे से माशाल्लाह सही तरह जाले बड़े अच्छी तरह तरीके से उतर रहे हैं। है तो कोई नहीं थे इतने, लेकिन फिर भी मैंने सोचा क्यों ना चल चलें एक दफ़ा ना दीवारें भी साफ़ हो जाएंगी और साथ में जो क्या कहते हैं ना वो घट्टा मिट्टी सब कुछ उतर जाएगा। तो वैसे तो सारा घर बंद है, लेकिन फिर भी ना हो जाता है, कितना भी हिफाजत करें ना उतनी हो जाती है। तो आज मैंने नया सूट डाला हुआ था, फिर भी मैं शुरू हुई हुई हूँ, क्योंकि मैंने सोचा है कि चलें इसके साथ साथ में मेरी वीडियो बन रही थी, तो इसलिए मैंने ना ये नए सूट में ही काम शुरू कर दिए थे। तो ये देखें जी माशाल्लाह सारे जाले वगैरह उतर रह गए हैं, कमरों की तरफ आ गई हूँ अब। अभी मैं जो साथ वाला छोटा कमरा है मेरा उसमें मैं आ गई हूँ। अभी जो फाइनल लुक जो है ना वो मैं आपको दिखाऊंगी इंशाल्लाह ज़रूर, तो पार्ट टू। तो ये देखें जी अभी तो ये जो कहीं कहीं पे वीडियो बना रही हूँ, कहीं कहीं पे नहीं बना रही, ये देखें तो है माशाल्लाह आज मेरी गर्दन जो है ना वो भी थक गई है, तो फिर भी मैं लगी हुई हूँ। मैं क्या चले जल्दी जल्दी आज काम ख़त्म कर देते हैं, क्योंकि रात को नफल वगैरह भी पढ़ने हैं माशाल्लाह। तो इसके बाद जो है काम जो है फटोफट शुरू ख़त्म हो जाएगा। तो ये देखें जी, तो पहले दो दिन मैं कहीं गई हुई थी, तो नहीं तो वरना मैंने पहले एक दो दिन कर लेना था। वो भी मैं इंशाल्लाह आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। वो भी अचानक कहीं जाना पड़ा था, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो ये देखें जी माशाल्लाह मैं आ गई हूँ अब बाहर ज़रा देखने के लिए। साथ में वो आए थे लड़के लाइटिंग करने के लिए, उनके साथ भी थोड़ा सा टाइम देना था। ये देखें जी लाइटिंग हमारी हो गई है, तो हमने कम ही करवाई है क्योंकि गली पूरी उन्होंने सजा दी थी। वो ऊपर लड़के काम कर रहे हैं और मैं बाइट से चेक कर रही हूँ कि सही उन्होंने किया है। तो मेरे बच्चे कहते हैं, मामा, आप बड़ी टेंशन लेती हो। मैं क्या टेंशन ना लूँ तो फिर क्या करूँ? ये भी तो काम ज़रूरी है साथ साथ ये भी काम देखने पड़ते हैं। साथ में जी बारिश भी हो रही है। अब जी फिर मैं अंदर आ गई हूँ, आके मैंने दरवाज़े शुरू कर दिए हैं। तो ये मेरा सूट था अपने ही, उसके साथ ही ये जो मैंने इसको रफ़ कर दिया है है बिल्कुल ठीक, लेकिन मैं इसके साथ ही शुरू कर दिया है। इसके बाद जी मैंने बार बार एक एक काम करके आपको दिखा रही हूँ। ये जी मैंने सारे फूल उतार लिए हैं, जो डेकोरेशन थी मेरी, उसको मैंने उतार के ये सारे फूल वगैरह हैं जो इनको पानी गर्म करके इनके अंदर डाल के इनको अच्छी तरह धो लेते हैं, क्योंकि मक्खियाँ वगैरह जो है उनका होता है ज़रा मसला। तो वैसे तो इतने गंदे नहीं थे, लेकिन ये जब धुलते हैं तो इतने अच्छे हो जाते हैं। ये देखें जी माशाल्लाह। साथ साथ ये जी मैं फूल धो रही हूँ और साथ साथ मेरी बेटी को बन रही है। तो सारे मैंने फूल धो के इनको ज़रा धूप में रखूँगी। तो धूप तो आज कोई नहीं भी, कोई नहीं है, लेकिन फिर भी मैं ना धूप में रखूँगी इनको, ज़रा खुशक हो जाएंगे। तो प्यारे नाजरीन, मेरे एक प्यारे से वीवर ने मुझे बोला था कि आप आप ना एक लंबा सा व्लाग बनाएं घर की सफाई का। तो उसको, उसने पता नहीं मेरा घर देखना था या क्या था, पता नहीं, मैंने वैसे घर तो दिखाया हुआ है, उसका लिंक भी मैं दे दूँगी, वो मैंने पूरी वीडियो बनाई हुई है। लेकिन उन्होंने बड़ी प्यार से बोला था तो मैंने सोचा क्यों ना मैंने बनाना, तो सफाई तो मैंने वैसे भी करनी थी क्योंकि बारह रबी अव्वल के लिए, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं एक अच्छा सा व्लाग भी बना लूँ और साथ में अपने नाजरीन के साथ शेयर करती हूँ। ये देखें जी, तो ये देखें जी, साथ साथ मैं गर्म पानी में फूल धो रही हूँ और साथ साथ में मुझे कुछ नहीं पता चल रहा कि मैं क्या क्या कर रही हूँ। साथ साथ जल्दी जल्दी मैं काम कर ख़त्म करने के लिए कोशिश कर रही हूँ, लेकिन ये ज़रा आराम से ही होएंगे क्योंकि पानी बहुत गर्म है, इसमें ज़रा सा हाथ भी जो है वो देख के डालना पड़ता है। ये देखें जी, तो ये पानी गर्म से जब मैं धोती हूँ तो इनका इतना प्यारा कलर आ जाता है ना, शाइन शाइन हो जाती है। तो आज मेरे जो एक कार्नल के फूल हैं वो ख़राब हो गए हैं। लो जी, मैं अब चली गई हूँ दोबारा ऊपर। ये देखें जी, साथ में मैंने एक फिर जुगाड़ नया लगाया है क्योंकि आज मैंने सीढ़ी का काम कोई भी नहीं किया। सीढ़ी जो है वो मेरी कहीं गई हुई थी, इसलिए थोड़ी लेट भी हो गई, क्योंकि मैंने जो वो था यूपीएस की बैटरी थी उनमें पानी भी डालना होता था, तो वो बेटा दुकान पे लेके गया है, तो उनका काफ़ी दिन, क्योंकि उन्होंने गली से जानी थी, तो कह रहा था कि मामा अभी नहीं फ़ारग होगी। तो मैंने सोचा चलें जितनी देर मैंने उनका इंतज़ार करना है उतनी देर में मैंने काम भी ख़त्म कर लेना। ये देखें जी, ये सब साथ साथ कपड़े के लिए साथ मैं इनको भी साफ़ कर रही हूँ। ये देखें, जब जहाँ जहाँ मेरा हाथ पहुँच रहा है वहाँ वहाँ तक मैं ना सफाइयाँ कर रही हूँ। ये देखें, इधर इसके ऊपर टेप लगी हुई थी, ये अब अज़ान होने शुरू हो गई थी तो मुझे दुपट्टा नहीं था मिल रहा, तो मैंने एक चीज़ पकड़ी और सर के ऊपर रख दी, तो ऐसे झल्लियों की तरह बैठी हुई हूँ। ये देखें।
तो बेटी ने वहाँ से भी बना दी। तो ले ये देखें जी, अब जी पंखों की तरफ आ गए हैं, ये इनको साफ़ करने लग पड़ी हूँ। ये भी मैंने गर्म पानी करके ना तो जाली लेके उन उसके साथ ये इनको मैं साफ़ कर रही हूँ। तो ये इतने जल्दी जल्दी हो रहे हैं, ये देखें वाइट वाइट हो गए हैं, ये देखें जी। साथ में दूसरा कपड़ा मैंने एक रखा हुआ है, उसके साथ इनको अच्छी तरह साफ़ कर लेती हूँ। नीचे वाली चीज़ जो जुगाड़ मैंने आपको दिखाना था, ये देखें नीचे मैंने टेबल रखा हुआ है, टेबल के ऊपर मैंने चेयर रखी हुई है, उसके ऊपर मैं खड़ी हुई हूँ। तो बच्चे कह रहे हैं मामा देख के, मामा देख के। मैं क्या मुझे कुछ नहीं होता, आप फिक्र ना करें। कहते हैं मामा आपका अभी बड़ा काम है तो आप जल्दी सफाइयाँ करने की वजह से ना ये ना हो गिर ना जाओ। मैं कहा नहीं मैं नहीं गिरती। अब जी मेरी इतनी गर्दन थक गई थी, साथ में जो छोटी उससे छोटी जो सबसे बड़ी वाली बेटी है, उससे छोटी जो बेटी है वो कहती है मामा लाएँ मैं आपकी हेल्प करती हूँ थोड़ी सी। तो अब जी मैं खड़ी हूँ और साथ में वो मुझे ज़रा हेल्प करवा रही है, ये देखें जी। तो ये ये भी आप ये कह रही थी कि मामा ये मैं कर देती हूँ। इसके बाद जी फिर मैं शुरू हो गई हूँ, ड्रेसिंग की तरफ आ गई हूँ, क्योंकि दरमियान दरमियान में मैं आपको नहीं भी दिखा रही कहीं कहीं से, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। फिर इस तरह मेरे नाजरीन जो हैं वो ज़रा कहते हैं इतनी लंबी वीडियो है हम नहीं देखेंगे, ये इतनी लंबी हो जाएगी। आगे से ही बड़ी काम देखते हैं और ज़्यादा लंबी होगी तो फिर और ही काम देखेंगे। ये देखें जी शावर का मैंने लेके इसको साफ़ करना शुरू कर दिया था। ये शीशे साफ़ करने के लिए बना हुआ है शावर, ये देखें जी। तो इसके साथ बड़ा अच्छे तरीके से शीशा साफ़ हो गया था। तो ड्रेसिंग को मैंने साफ़ कर लिया, सारा टेबल वगैरह ये जो इसका कपड़ा था वो धो लिया। अब मैं थोड़ा सा वेट कर रही हूँ, थोड़ी सी रेस्ट कर रही हूँ, वेट नहीं रेस्ट कर रही हूँ। रेस्ट ऐसे कर रही हूँ कि बैठ के। तो <laughs> वीडियो मेरी तरफ आ गई थी और मैंने कहा आप बोलती भी नहीं हो और बताती भी नहीं हो, मेरी वीडियो शुरू कर देती हूँ। ये देखें जी दो मिनट मैं रेस्ट कर रही हूँ। अब जी आ गई है बेड की बारी। बेड की चादर मैं अभी नहीं उतारूंगी आज, क्योंकि मैंने एक दिन पहले ही डाली थी, तो आज मेरा दिल है कि यही रहने देते हैं। सुबह बारह रबी अव्वल है तो फिर चेंज करेंगे इंशाल्लाह। तो आज का दिन यही, इसको अच्छी तरह साफ़ करके ना तो यही डाल देते हैं। ये देखें इसको अच्छी तरह मैंने छांटा लगाया है, देखें तो इसको ही मैं दोबारा डाल दूँगी। तो बेटी कह रही थी कि मामा आप में ज़्यादा ज़ोर है या मेरे में ज़्यादा ज़ोर है। मैं कह ये तो अब पता चलेगा, पता नहीं। तो वो मेरी तरफ खींच रही है और मैं उसकी तरफ अच्छी तरह से, ये साथ साथ में मजाक भी हो रहा है, ये देखें जी। तो साथ साथ काम भी हो रहे हैं। इस तरह ज़रा काम भी माशाल्लाह बहुत अच्छे से गुजर जाता है, ज़रा जल्दी हो जाता है। तो ये जो मेरा गद्दा है इसके ऊपर मैंने कवर चढ़ाया हुआ है, दो चदरें लेके ना तो उनको मैंने सिलाइयाँ लगा के इसके ऊपर चढ़ाया हुआ है, क्योंकि ये गंदा बहुत हो जाता है तो इसका कवर जो है तो इसके ऊपर मैंने ना दो चदरें बेडशीटें लेके ना उनके कवर बना के मैंने इसके ऊपर चढ़ाया हुआ है। तो ये भी जी साफ़ सुथरा था, तो इसके ऊपर मैंने चादर जो है वो ही डाल दी है। अब सुबह इनकी चादरें चेंज करूँगी, ये देखिएगा।
दो जो दूसरा पार्ट होगा उसमें इंशाल्लाह अच्छे वाली नई वाली चादर डालूँगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब भी करें। अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी वाले बटन को दबाना मत भूला करें, ज़रूर दबाया करें। अपने प्यारे प्यारे दोस्तों के साथ, प्यारे प्यारे नाजरीन के साथ वीडियो भी शेयर किया करें, ज़रूर किया करें। अच्छे अच्छे व्लाग बनाएंगे इंशाल्लाह, और भी इससे अच्छे भी कोशिश करेंगे, इनसे अच्छे भी बनाऊंगी इंशाल्लाह। तो मैं कहती हूँ अभी मेरी वीडियो जो है ज़रा अच्छी तरह चल ले तो फिर इंशाल्लाह अच्छे अच्छे व्लाग बनाया करूँगी। अभी थोड़ा सा हम हमने आपको एक और भी बात आपके साथ शेयर करनी है, वो भी इंशाल्लाह करेंगे। इसमें भी कुछ राज है, वो भी इंशाल्लाह एक दिन मैं आपके साथ शेयर करूँगी। अभी तक जो है वो मैंने नई नई स्टार्ट की है, तो अभी टाइम तो लगेगा ना थोड़ा सा। तो प्यारे नाजरीन वीडियो देखा करें और लाइक शेयर किया करें, तो इंशाल्लाह आपके आप मेरी यूट्यूब फैमिली हैं, तो मैं आपके साथ हर बात शेयर करती हूँ। आप भी इंशाल्लाह देखा करें और बताया करें, कुछ कमेंट किया करें, कोई सब्सक्राइब किया करें, कुछ शेयर किया करें, ज़रूर किया करें। तो ये देखें जी, अब डस्टिंग की तरफ आ गई हूँ। ये मेरे साथ साथ मेरी बेटी भी लगी हुई है, एक जो है वो मेरे साथ वीडियो बना रही है, एक जो है वो मेरे साथ साथ काम कर रही है, वो अभी वीडियो में नहीं आ रही। तो वैसे मैं तो उनको कहती हूँ, लेकिन कहते हैं मामा अभी नहीं, अभी हम फारग हो लें, अभी हम कॉलेज जा रहे हैं, अभी हमें ये काम है वो काम है। तो ये देखें जी, अब जी हमने झाड़ू लगाना शुरू कर दिया। मैं क्या एक दफ़ा झाड़ू लगा लेते हैं, इसके बाद जो है वो फिर पैप लगाएंगे और घर को धो लेंगे। ये भी इंशाल्लाह आपके साथ आपके साथ शेयर करूँगी। तो अभी जो है वो मैं ये देखें जी, कुछ मैं साथ साथ कर रही हूँ, कुछ बेटी कर रही है। तो घर तो छोटा सा है लेकिन काम जो है वो बहुत ज़्यादा है। तो इनको मेरे मियाँ जो कह मेरे मियाँ हैं वो उन्होंने मेरा मजाक बनाया हुआ है। वो कहते हैं कि आपकी सफाइयाँ ही नहीं ख़त्म होती, आप इतने काम करती रहती हैं, पता नहीं क्या, मुझे तो समझ नहीं आती क्या क्या आप काम करती रहती हो। तो मैं क्या काम जो है ना मेरे काम नहीं ख़त्म होते, मैंने सारी ज़िम्मेदारी मेरी अपनी है। बच्चे माशाल्लाह पढ़ने वाले हैं, वो तो काम करते नहीं हैं, और जो साथ में हेल्पर होते हैं वो भी जो हम खुद काम करते हैं ना उनसे तो नहीं ना करवाए जाते। तो इस तरह के जो काम होते हैं वो तो हम नहीं करने होते हैं ना। तो मुझे वैसे भी बड़ा शौक़ है, मैं दुनिया का हर एक काम कर लेती हूँ, तो कोई भी काम है वो मैं ख़ुद ही करना पसंद करती हूँ। मुझे नहीं, मेरा नहीं दिल करता कि मैं किसी से और से करवाऊँ। मेरा दिल तो है मैं कपड़े भी खुद धोऊँ, बर्तन भी खुद धोऊँ, सारे काम खुद खुद करूँ। तो ये जी फूल सूख गए हैं, तो इसको मैंने अच्छी तरह ये साथ साथ में जहाँ जहाँ से उतारे थे वहाँ वहाँ पे इनको लगा रही हूँ। ये देखें जी, तो ये देखें इनका कलर इतना प्यारा हो गया धुलने के बाद, उसी तरह जैसे इस ऐसे लग रहा है जैसे बिल्कुल न्यू है। ये देखें जी, तो प्यारे नाजरीन, आज कोई दुपट्टे का नहीं, होश, कोई कपड़ों का नहीं, कोई किसी चीज़ का नहीं। तो ये देखें ऐसे ही। अब जी बाहर मैंने फ्रिज लेके आई हूँ। फ्रिज मेरी पहले अंदर पड़ी हुई थी तो इसको मैं बाहर लेके आ गई हूँ। लेके जाऊँ, जा रही हूँ अभी, जाना है मैंने। ये देखें जी, अभी इसके ऊपर से जो चीज़ें वगैरह हैं वो उतार रही हूँ। इसको बाहर हाल में रखूँगी। ये देखें जी, साथ में चीज़ें निकाल के रखी हुई हैं। तो अभी ये जो मैं इसके पीछे वाली तारें वगैरह हैं वो उतार रही हूँ। तो इसको अच्छी तरह साफ़ करूँगी, इसको बाहर लेके जाऊँगी। ये जो इसके ऊपर पुर्ज़ा था वो मैंने उतार लिया है। ये देखें, अब बड़ी जो छोटी बेटी है उसके साथ होके तो ये बाहर निकाल लूँगी इसको, क्योंकि ये कमरे में पड़ी हुई थी तो बच्चे कह रहे हैं कि मामा इसको निकालो इसको निकालो। अब मुझे नहीं पता इसको जिधर मर्ज़ी है लेके जाएँ। तो वो छोटी वाली बेटी कह रही थी कि मामा मैंने अपना कमरा सजाना है, अच्छी तरह मैंने इसकी डेकोरेट करना है तो आप ना इसको निकाल लें। और साथ में बेटा जो है उसका पेपर है छोटे वाला, वो बैठ के अपना टेस्ट याद कर रहा है, ये देखें जी। तो ये भी अभी वीडियो में नहीं आता, कभी कभी कहता है आ जाऊँगा, कभी कहता नहीं आऊँगा, तो कभी दिल करे तो आ जाता है जी, अभी थोड़ा सा शर्माता है। तो आप कमेंट करेंगे तो फिर इंशाल्लाह मैं इनको भी वीडियो में लेके आया करूँगी। आप कमेंट ही नहीं करते, आपको तो अभी ये भी नहीं पता कि ये बेटा है या छोटा है, बड़ा बेटा कौन है, छोटा बेटा कौन है। तो आप कभी बोलेंगे तो फिर मैं इंशाल्लाह आपके साथ इनकी भी मुलाकात करवाऊँगी ज़रूर। पर्दे मैंने उतारे हुए हैं और उनको मैंने धोया है, लेकिन मेरा दिल है कि मैं पर्दे चेंज करूँ तो लेकिन वो दो छुट्टी थी इसलिए अभी नहीं हुए। तो दिल तो है कि इनको ना, अब मैंने इसके अंदर भी जो है सूखा कपड़ा रखा हुआ था, इसको मैंने अच्छी तरह धो लिया था। इसके साथ ही जो दो कपड़े लगाए हुए थे एक जैसे, ये सारी चीज़ें निकाल के बाहर रखी हुई हैं। तो ये देखें जी, साथ साथ इसको भी अच्छी तरह मैं क्या चले एक दफ़ा ना कपड़ा लगा देते हैं और इसके अंदर चीज़ें जो है सेट कर देती हूँ। वैसे साफ़ सुथरी थी, फिर भी मैंने सोचा इसके अंदर ना सारी चीज़ें रखनी है तो इसको ना एक दफ़ा कपड़ा लगा देती हूँ। ये देखें जी, अभी तक शाम हो गई है तो अभी मेरे काम नहीं ख़त्म हुए। अब मैं दो मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए बैठ गई हूँ। ये सारे मैंने उतार दिए हैं अपने जो कानों में मैंने छोटी छोटी बाली डाली हुई थी, ये सारी बालियाँ मैंने उतार दी हैं क्योंकि मैं नहाने जा रही थी, तो इसलिए मैंने सोचा है कि इनको उतार के फिर मैं इनको सेट करके डालूँगी। मैंने सुबह Milad पे भी जाना है तो अब इनको साइड पे करके। तो प्यारे नाज़रीन, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें। फिर मिलूँगी इसी तरह एक नए व्लाग के साथ, नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए Allah Hafiz, बाय बाय। तो अब जी मैं फ़ारग होकर बैठ गई हूँ और फ्रेश हुई हूँ थोड़ा सा, हाथ मुँह मैंने धो के लिया था, फेस फ्रेश कर लिया था, ये देखें। तो पार्ट टू इंशाल्लाह बनाऊंगी तो फिर आपके साथ शेयर करूंगी। अभी के लिए Allah Hafiz.